Good evening students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में त्रिपुरी के कलचुरी शासक शंकरगण एवं युवराज प्रथम के इतिहास के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, त्रिपुरी के कलचुरी शासकों के बारे में हमने काफ़ी कुछ पहले पढ़ा है, तो आप प्लेलिस्ट में जाके और जो त्रिपुरी राजवंश है उसमें आप काफ़ी वीडियोस देख सकते हैं। और जो भी वीडियो हम लोग बना रहे हैं वो एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, अतः वीडियोस को आप बार बार ध्यान से देखें। कोई भी सुझाव आप लोगों के पास हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। और यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old days को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, वीडियोज़ को लाइक और शेयर करें, ठीक है। तो पढ़ पढ़ते हैं त्रिपुरी के कलचुरी शासक शंकरगण और युवराज प्रथम का इतिहास, ठीक है। शंकरगण का इतिहास। डाहल कलचुरी वंश के संस्थापक कोकल के अठारह पुत्र थे। इनमें उसका सबसे बड़ा पुत्र शंकरगण उसकी मृत्यु के बाद जो 878 ईस्वी से 888 ईस्वी के बीच शासक रहा था, चेदी वंश का राजा बना। उसने दक्षिणी कौशल के सोमवंशीय शासक को हराकर पाली पर अधिकार कर लिया तथा अपने एक छोटे भाई को वहां का राज्यपाल नियुक्त किया। इस समय राष्ट्रकूट नरेश कृष्ण द्वितीय वेंगी के पूर्वी चालुक्य नरेश विजयादित्य तृतीय के साथ संघर्ष में उलझा हुआ था। शंकरगण एक सेना के साथ कृष्ण द्वितीय की सहायता के लिए गया, परंतु विजयादित्य ने दोनों की सम्मिलित सेनाओं को किरणपुर में परास्त कर दिया। उसके बाद चालुक्यों ने किरणपुर, जो बालाघाट मध्य प्रदेश में, को जला दिया था, ठीक है। इस पराजय से शंकरगण को गहरा धक्का लगा। बिलहारी अभिलेख शंकरगण को मलय देश पर आक्रमण करने का श्रेय देता है, परंतु यह उल्लेख संदिग्ध है। उसने अपनी पुत्री लक्ष्मी का विवाह राष्ट्रकूट नरेश कृष्ण द्वितीय के पुत्र जगतुंग के साथ किया था, ठीक है। तो ये था डाहल कलचुरी वंश का शासक शंकरगण, ठीक है। अब देखिएगा युवराज प्रथम का इतिहास। त्रिपुरी के कलचुरी वंश के शासक शंकरगण के दो पुत्र थे, बालहर्ष और युवराज प्रथम। बालहर्ष का शासन अल्पकालीन था। दसवीं शताब्दी के मध्य युवराज प्रथम शासक हुआ। वह एक विजेता था जिसने बंगाल के पाल तथा कलिंग के गंग शासकों को पराजित किया, परंतु चंदेल नरेश यशोवर्मन से वह पराजित हुआ।
इसके अलावा राष्ट्रकूट नरेश कृष्ण तृतीय ने उसके राज्य पर आक्रमण किया। इसमें कलचुरियों की करारी हार हुई तथा उसके राज्य पर कुछ काल के लिए राष्ट्रकूटों का अधिकार हो गया, परंतु शीघ्र ही युवराज प्रथम ने इस पराजय का बदला लिया और एक सेना के साथ उसने राष्ट्रकूटों को परास्त कर अपने राज्य से बाहर भगा दिया। बिलहारी अभिलेख से पता चलता है कि उसने कर्नाट तथा लाट को जीता था। धंग के खजुराहो लेख में भी उसकी शक्ति की प्रशंसा की गई है तथा कहा गया है कि राज्यपाल प्रथम प्रसिद्ध राजाओं के मस्तक पर पैर रखने वाला था। राजशेखर के ग्रंथ विद्वत साल भंजिका में युवराज प्रथम को उज्जैनी भुजंग कहा गया है, जो इस बात का सूचक है कि उसने माला को जीता था। युवराज के शासनकाल में ही राजशेखर कन्नौज को छोड़कर त्रिपुरी आया था। वहां रहते हुए उसने अपने दो ग्रंथों काव्य मीमांसा तथा विद्वसाल भंजिका की रचना की थी। युवराज प्रथम का धर्म। युवराज शैव मतानुयायी था। उसने शैव संतों को दान दिया तथा उनके निवास के लिए गुर्गी में एक मंदिर तथा मठ बनवाया था। एक लेख में कहा गया है कि उसने डाहल मंडल के शैव संत सद्भाव शंभु को तीन लाख गाम भिक्षा में दिया था। उसकी पत्नी नोहला चालुक्य वंश की कन्या थी, जिसने बिलहारी के निकट शिव का एक विशाल मंदिर बनवाया था तथा उसके लिए कई गांव दान में दिए। भारद्वाज वंशी ब्राह्मण भाग मिश्र युवराज का प्रधानमंत्री था। भेड़ाघाट का प्रसिद्ध चौसठ योगिनी मंदिर का निर्माण भी युवराज के समय में ही हुआ था। तो देखिए, इस वीडियो में हमने त्रिपुरी के जो कलचुरी शासक है शंकरगण, युवराज प्रथम, इनके बारे में जानकारी प्राप्त की। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।